हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में कवर करेंगे इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो पहला टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। अच्छे से कवर करेंगे दोस्तों दोनों टीम्स के बीच में जो आपको तीन टी ट्वेंटी मैच की सीरीज यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिसका पहला मैच खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के अंदर। इसको अच्छे से मैं कवर करूँगा, एक एक चीज़ आपको इतने बढ़िया तरीके से बताऊँगा। आपको इस मैच से रिलेटेड या फिर आगे जो दो और टी ट्वेंटी मैचेस खेले जाएंगे उनसे रिलेटेड आपको किसी भी प्लेयर के बारे में कोई भी कन्फ्यूजन नहीं बचेगा। भाई ज़बरदस्त आंकड़े आपको दिखाऊंगा, एक बार डेमो दिखा देता हूँ, पूरे स्टैट्स आपको दिखाऊंगा भाई एक एक चीज़, ठीक है। कुछ भी आपको यहाँ पे मैं जो है नहीं छोड़ने वाला, तो कंप्लीट वीडियो देखोगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आपकी टीम जो है बहुत बढ़िया बनेगी अगर आप लोग स्टैट्स देखने के बाद में टीम कॉम्बिनेशन सेट करोगे तो। कंप्लीट देखना दोस्तों वीडियो को। चैनल पर नए हो भाई सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर आप लोग ऑन कर लेना, क्योंकि आगे जो भी वीडियो अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, बिकॉज यार ये स्टैट्स निकालने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, तो आप लोगों का लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है, तो दोस्तों लाइक ज़रूर करना। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी, बाई चांस मान लीजिए दोनों टीम्स के लाइनअप्स के अंदर अगर कोई भी चेंजेस होते हैं या फिर फाइनल टीम में अपनी को कोई भी चेंज करने पड़ेंगे लास्ट मोमेंट पे, आपको हमारे Telegram Channel पर सारी अपडेट्स टॉस के बाद में दी जाएंगी। तो Telegram Channel का लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा। तो Telegram Channel को दोस्तों आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लेना। फिर से बता दूं, comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग जरूर Telegram Channel के साथ में ज्वाइन कर लेना। मैच खेला जाएगा दोस्तों तीन जनवरी को शाम को सात बजे, ठीक है। देखो मैं आपको एक एक चीज़ बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पे कवर करूँगा। तो सबसे पहले बात करें वेन्यू, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे इस वेन्यू पे खेले गए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस की, उसके बाद में चलेंगे भाई टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस पे, ठीक है। सारी चीज़ें समझाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस आप लोग वीडियो आराम से देखते रहना। टोटल अगर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस की बात करें तो केवल सात मैचेस खेले गए, दो मैचेस वोन करे फर्स्ट बैटिंग ने, तो पांच मैचेस यहाँ पे जीत हासिल करी है सेकंड बैटिंग ने। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस की बात कर ले जो कि सात खेले गए, उनमें यहाँ पे अपने सामने एक चीज़ क्लियर है दोस्तों कि यहाँ पे सेकंड बैटिंग के फेवर में चीज़ें ज़्यादा जा सकती है, क्योंकि वेन्यू तो बहुत बढ़िया रहेगा। बैटिंग के हिसाब से देखेंगे ज़बरदस्त विकेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। स्कोरिंग पैटर्न में देखोगे बाद में बात करेंगे, लेकिन एवरेज स्कोर देखो यहाँ पे पहली इनिंग का एक सौ पचानवे के आसपास रहा है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करूँ एक सौ पचानवे रन से टी ट्वेंटी मैचेस में, और वो भी भाई एवरेज स्कोर है, ठीक है। आप लोग समझ सकते हो कि कितना तगड़ा यहाँ पे बैटिंग विकेट रहेगा, ठीक है। सबसे बड़ा स्कोर इंडिया की टीम के नाम है दो सौ चालीस रन तीन विकेट पे। सबसे कम स्कोर श्रीलंका के नाम है एक सौ पैंतीस, सबसे कम स्कोर भी देखोगे तो एक सौ पैंतीस का है, तो ज़बरदस्त विकेट रहेगा यहाँ पे बैटिंग के लिए, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न में बात करें एक सौ पचास से कम सिर्फ एक बार स्कोर बना, एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर देख सकते हो आप लोग चार बार बना, और ये केवल सात मैचेस में देखने को मिला। तो यहाँ पे टोटली बैट्समैन के फेवर में कंडीशंस हमें जाती हुई दिखेंगी, तगड़े रन्स की उम्मीद करेंगे। इवन मैं चाहूँगा कि यहाँ पे इंडिया की टीम पहले बैटिंग करने ज़रूर आए। क्यों? क्योंकि भैया इंडिया की टीम का जो बैटिंग यूनिट रहेगा ना श्रीलंका से थोड़ा सा आपको बढ़िया देखने को मिलेगा, क्योंकि इंडिया अगर पहले बैटिंग करेंगे डेफिनेटली अच्छे रन हमें देखने को मिलेंगे। बाई चांस अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करना आएगी और शायद उतना अच्छा परफॉर्म वो ना कर पाए तो पूरा मैच यार ख़राब हो जाएगा। तो चाहेंगे कि इंडिया की टीम यहाँ पे पहले बैटिंग करने ज़रूर आए।
टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात करते हैं, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के आंकड़े आपको दिखा दिए जहाँ पे केवल सात ही मैचेज हुए थे, लेकिन टी ट्वेंटी डोमेस्टिक यानी कि आईपीएल के जो मैचेज यहाँ पे खेले गए उनमें देखोगे टोटल एक सौ चार मैचेज हुए हैं। फर्स्ट बैटिंग ने अड़तालीस वोन करे तो सेकंड बैटिंग ने छप्पन मैचेस वोन करे। एक चीज़ यहाँ पे क्लियर रहेगी दोस्तों, देखो थोड़ा सा एडवांटेज आपको देखने को मिल पा रहा होगा यहाँ पे सेकंड बैटिंग के लिए, ठीक है, लेकिन ये कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। एक सौ चार मैचेस में सिर्फ आठ ही मैच आ गए सेकंड बैटिंग वाली टीम, और इतना तो भाई चीज़ें ऊपर नीचे चलेंगी, तो ऐसा नहीं है कि टोटली फेवर में सेकंड बैटिंग के जा सकती है। बढ़िया तो डेफिनेटली यहाँ पे खेलना पड़ेगा, चाहे आप लोग फर्स्ट बैटिंग कर रही हो कोई टीम यहाँ पे या फिर सेकेंड बैटिंग क्यों ना कर रही हो, खेलना तो बढ़िया पड़ेगा। स्कोरिंग पैटर्न में यहाँ पे देखेंगे एवरेज जो स्कोर एक सौ सड़सठ है पहली इनिंग का, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक सौ पचानवे का स्कोर था, तो एक सौ सड़सठ का स्कोर एक सौ सत्तर का स्कोर भी टी ट्वेंटी मैचेस में कम नहीं होता, जबकि ये एवरेज स्कोर है। नीचे देखेंगे highest score Royal Challengers Bangalore यानी कि आरसीबी के नाम दो सौ पैंतीस रन और वो भी भैया सिर्फ एक विकेट पे। सबसे कम score Kolkata Knight Riders KKR की टीम के नाम है केवल सिक्सटी सेवन रन। स्कोरिंग पैटर्न देखो, अब यहाँ पे आपको हर एक चीज़ समझनी पड़ेगी। एक सौ पचास से कम स्कोर छब्बीस बार बना, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में पच्चीस बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में तैंतीस बार, एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर बीस बार। अब देखोगे हर टाइप का स्कोर यहाँ पे आपको अच्छा खासा बनता हुआ दिखा है, ठीक है। लेकिन जो कंडीशंस रहेंगी वानखेड़े के स्टेडियम की, मैं मान के चलूँगा टोटल बैटिंग के फेवर में चीज़ें जाएंगी। डेढ़ सौ के आसपास स्कोर तब रुक सकता है जब श्रीलंका पहले बैटिंग करने आएगी और इंडिया की टीम पहले बैटिंग करने आएगी। मैं कम से कम एक सौ सत्तर स्कोर यहाँ पे मान के चलूँगा। अगर इससे नीचे इंडिया की टीम ने स्कोर किया ना फर्स्ट बैटिंग करते हुए, मान के चलो डिफेंड करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इतनी हल्की यहाँ पे श्रीलंकन टीम को भी नहीं लेके चल सकते। काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स मिलेंगे, पाथुम निशंका जैसे प्लेयर है, कुशल मेंडिस जैसे प्लेयर है, वानिंदु हसरंगा जैसे गेंदबाज आपको उनकी टीम में मिलेंगे जो कि बैटिंग आने पर रन्स भी अपनी टीम के लिए करके जा सकते हैं। भानुका राजापक्सा जो कि लोअर ऑर्डर में आके अच्छी हिटिंग कर सकते हैं। तो ज़बरदस्त टीम श्रीलंका की भी रहेगी। तो एक सौ सत्तर से कम अगर इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए स्कोर किया तो डिफेंड करना शायद मुश्किल हो सकता है। ये चीज़ इंडिया की टीम को भी दोस्तों समझ के चलनी पड़ेगी। और एशिया कप की जो है विनर टीम रही है श्रीलंका की टीम, आपने देख भी होगा भाई बड़ी बड़ी टीम्स को पछाड़ के एशिया कप विन गया है, तो डेफिनेटली भाई तगड़ी टीम मिलेगी श्रीलंका की। पेस वर्सेस स्पिन देखेंगे लास्ट के दस मैचेस जो इस वेन्यू पे हुए हैं, जहाँ पे स्पिनर्स के नाम चौंतीस विकेट तो पेसर्स के नाम अड़सठ विकेट देखने को मिले। अब इंडियन कंडीशंस आपको पता है कि स्पिनर्स को भी यहाँ पे अच्छी खासी हेल्प मिलती हुई दिखेगी, ठीक है। नीचे बात करेंगे हेड टू हेड मैचेस जो कि इसी वेन्यू पे दोनों टीम्स के बीच में हुआ था। सिर्फ एक ही मैच दोनों टीम्स ने इस वेन्यू यानी कि मुंबई के वानखेड़े वेन्यू पे खेला, जो कि चौबीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह को खेला गया था। श्रीलंका की टीम ने एक सौ पैंतीस करे थे जब पहले बैटिंग करने आई, इंडिया की टीम ने एक सौ उनतालीस बना के चेज किया था पाँच विकेट पे, लेकिन ओवर देखोगे उन्नीस दशमलव दो ओवर में चेज किया था, मतलब सिर्फ चार बॉल्स बाकी थी जब जाके इंडिया की टीम ने ये एक सौ पैंतीस का टारगेट चेज किया था श्रीलंका के सामने इसी वेन्यू पे, ठीक है। तो श्रीलंका की टीम ने काफ़ी तगड़ी गेंदबाजी करी थी, इंडिया की टीम ने पाँच विकेट से मैच को विन किया था। रिसेंट मैचेस की बात करेंगे जो इस वेन्यू पे खेले गए। अब यहाँ पे आपको टी ट्वेंटी डोमेस्टिक भी मैं दिखाऊंगा, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल भी आपको दिखाऊंगा, कोई कमी नहीं रखूंगा स्टैट्स में अगर आप लोग कंप्लीट वीडियो देखते हो।
बट यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं और बता दूँ दोस्तों, सिर्फ एक ही वीडियो में इस मैच को कवर करूँ था तो भाई मान के चलो आप लोग कम से कम 25 से 30 मिनट का वीडियो बनता, और यार इतना लंबा वीडियो मेरे हिसाब से आप भी शायद उस चीज़ में फिर काफ़ी ज़्यादा बोरिंग महसूस करते। तो मैं इस मैच को ना दो वीडियोज़ में कवर करूँगा। एक में आपको वेन्यू से रिलेटेड मैं यहाँ पे पूरे स्टेट्स बताऊँगा। अब जो सेकेंड वीडियो आएगी इसके बाद में उसके अंदर मैं आपको प्लेयर्स के हेड टू हेड आंकड़े प्लस आपको प्लेयर बैटल बताऊँगा कि कौन सा बैट्समैन किस गेंदबाज के सामने कैसी बल्लेबाजी कर सकता है, कौन सा बॉलर किसका विकेट निकाल सकता है, वो सारी चीज़ें आपको सेकंड वीडियो के अंदर मिलेगी। वेन्यू के जो स्टेट्स हैंगे वो डिटेल में हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो दोनों वीडियोज़ आपको कंप्लीट देखने, क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दोनों वीडियो से मिलेगी। तो रिसेंट मैचेस में बात करें, जो लास्ट मैच इस वेन्यू पर आईपीएल का खेला गया था दोस्तों, वो 22 मई 2022 को हुआ था, ठीक है। अभी रिसेंटली आपको पता होगा सनराइजर्स हैदराबाद ने एक सौ अट्ठावन करे थे, पंजाब की टीम ने 160 बनाए थे, चेज किया था पाँच विकेट पर, यहाँ पे मैच को विन किया था। उसके बाद में देखोगे 21 मई 2022 को दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच में मैच हुआ था। दिल्ली की टीम ने एक सौ उनसठ करे थे सात विकेट पे, मुंबई इंडियंस ने चेज किया था पाँच विकेट पे, 160 रन बना के पाँच विकेट पे मुंबई इंडियंस ने मैच को विन किया था। 19 मई 2022 गुजरात टाइटंस यहाँ पे एक सौ अड़सठ बनाए थे पाँच विकेट पे, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर 170 बनाए, दो विकेट पे चेज कर लिया, यहाँ पे आठ विकेट पे मैच को विन किया था, ठीक है। देख सकते हो हर मैच में आपको अच्छा खासा यहाँ पे स्कोर बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। और चेज करना भी देखोगे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ईजी हो रहा है भाई, कोई भी टीम आई हो बैटिंग करने सेकंड में। सत्रह मई 2022 मैच हुआ, सनराइजर्स हैदराबाद ने एक सौ तिरानवे करे थे, मुंबई इंडियंस मैच विन नहीं कर पाई, बट भाई साहब चेज में क्या ज़बरदस्त खेली थी, 190 रन बनाए थे सात विकेट पे, सिर्फ तीन रन से यहाँ पे मैच आ रही थी मुंबई इंडियंस की टीम, लेकिन ज़बरदस्त चेज हमें देखने को मिला था। पंद्रह मई 2022 चेन्नई सुपर किंग्स 133 रन पाँच विकेट पे, गुजरात टाइटंस एक सौ सैंतीस बनाई तीन विकेट पे, गुजरात टाइटंस ने सात विकेट से मैच को विन किया था। और लास्ट आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम एक्चुअल में उतना अच्छा परफॉर्म कर भी नहीं पाई थी भाई, ठीक है। तो इनका तो स्कोर कम करना लाजमी था। तो देख सकते हो हर मैच में हमें यहाँ पे अच्छा खासा टोटल बनता हुआ दिखा, जबकि सेकंड बैटिंग देखेंगे तो यहाँ पे भैया हर मैच में देखोगे बहुत बढ़िया परफॉर्म करके गई है, तो सेकंड बैटिंग के फेवर में चीज़ें जाने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। अब ये तो बात हुई टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेज की। अब रिसेंट जो मैचेज हुए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, अब जो लास्ट मैच यहाँ पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का खेला गया था वो 2019 में खेला गया था भाई, मतलब लगभग आज से तीन साल पहले। बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे देखोगे तो ये आंकड़े दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे यूजर्स को कोई भी इन्फॉर्मेशन की कमी हो। 11 दिसंबर 2019 को last T twenty international match हुआ था, इंडिया की टीम ने 240 करे थे तीन विकेट पे, जो कि यहाँ पे सबसे बड़ा स्कोर है किसी भी टी ट्वेंटी मैच में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम पे। वेस्ट इंडीज़ की टीम ने एक सौ तिहत्तर बनाए थे आठ विकेट पे। चेज करना तो आप लोग समझो कि नामुमकिन नहीं था भाई, 240 रन चेज करने काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होते हैं या फिर ना के इक्वल ही समझो। इंडिया की टीम ने सिक्सटी सेवन रन से मैच को विन किया था। 24 दिसंबर 2017 को मैच खेला गया था, श्रीलंका से पहले बैटिंग करना ही 135 किए थे सात विकेट पे, इंडिया ने एक सौ उनतालीस बना के चेज कर दिया था पाँच विकेट पे, ये आपको पहले भी मैं बता चुका हूँ। इकतीस मई 2016 इंडिया एक दो विकेट पे वेस्ट इंडीज एक सौ छियानवे चेज कर दिया, काफ़ी बड़े स्कोर को सात विकेट पे मैच को विन कर लिया। देख सकते हो ना रन आप लोग कितने बढ़िया बनते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे। बीस मई 2016 को मैच हुआ था, साउथ अफ्रीका 209 बना के गई पाँच विकेट पे, अफगानिस्तान की टीम भैया एक सौ बहत्तर बना दिए सैंतीस रन से। ज़रूर साउथ अफ्रीका की टीम ने मैच को विन किया था, लेकिन अफगानिस्तान की टीम कुछ कम नहीं खेली थी भाई, ठीक है, क्योंकि उतने बढ़िया देखो प्लेयर है नहीं, ठीक ठाक टीम मान के चलो, उतने इतने बड़े स्कोर को अफगानिस्तान की टीम चेज नहीं कर सकती। फिर भी उस हिसाब से देखें तो अफगानिस्तान बहुत बढ़िया खेली थी। अट्ठारह मार्च 2016 साउथ अफ्रीका दो सौ उनतीस पे चार, इंग्लैंड की टीम ये थी भैया चेज़ करने वाली टीम, ठीक है, ऐसी टीम इतने बड़े स्कोर को चेज़ कर सकती है। तो यहाँ पे इंग्लैंड ने देख सकते हो 230 बना दिए भाई आठ विकेट पे, चेज कर दिया दो सौ उनतीस के स्कोर को भी, वो भी साउथ अफ्रीकन टीम के सामने जिनका गेंदबाजी डिपार्टमेंट काफ़ी बढ़िया होता है, ठीक है। फिर भी इंग्लैंड की टीम यहाँ पे दो विकेट से मैच को विन करके गई थी। हर मैच में देखोगे बहुत अच्छा हमें यहाँ पे टोटल देखने को मिल रहा है। अब पाँच मैचेस के आंकड़े तो दिखा दिए, जबकि यहाँ पे सात ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले गए, बाकी के दो मैचेस में भी बता दूँ एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर बना था, ठीक है, ये ध्यान रखना, कोई भी कमी नहीं रखूँगा भाई स्टेट्स में। लास्ट पांच हेड टू हेड मैचेस की बात कर ले तो यहाँ पे श्रीलंका की टीम ने दो मैचेस वोन करे, तो वहीं पे इंडिया की टीम ने तीन मैचेस वोन करे। श्रीलंका की टीम पे इंडिया की टीम थोड़ी सी हावी रहेगी, ये आप लोग मान के चलना, लेकिन बड़े प्लेयर आपको यहाँ पे खेलते हुए नहीं दिखेंगे इंडियन टीम की साइड से, वो आपको दिखेंगे दोनों टीम्स के बीच में जब ओडीआई सीरीज़ खेली जाएगी, उनमें आपको बड़े नाम्स भी देखने को मिल जाएंगे। नीचे बात करते हैं तीन हेड टू हेड मैचेस की दोनों टीम्स के बीच में जो खेले गए। एशिया कप का मैच हुआ था, मैच नंबर नौ था, जो कि छः सितंबर 2022 को हुआ था। इंडिया की टीम ने एक सौ तिहत्तर किए थे आठ विकेट पे, श्रीलंका ने चेज कर दिया था भाई एक सौ चौहत्तर बनाए थे चार विकेट पे, श्रीलंका छः विकेट से मैच को विन करके गई थी। बहुत बढ़िया टीम है श्रीलंका की, हल्के में मत चला, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपको बता दूं, इंडियन टीम के पास में जो बॉलिंग डिपार्टमेंट है ना, वो उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे श्रीलंका की टीम अच्छी जो है परफॉर्म करेगी, कड़ी टक्कर मिलेगी इंडियन टीम को, ये आप लोग देख के चलना। मैच नंबर यहाँ पे तीन खेला गया था, यानी कि थर्ड टी ट्वेंटी जब श्रीलंका की जो टीम थी वो इंडिया के टूर पे आई थी भाई सत्ताईस फरवरी 2022 को मैच था। श्रीलंका ने एक सौ चालीस करे, जो कि काफ़ी कम टोटल था। इंडिया एक सौ अड़तालीस बना के चेज करके गई थी, छः विकेट से मैच को विन किया था। उसके बाद में देखोगे छब्बीस फरवरी को मैच था इसी सीरीज़ का भैया second T twenty match. Sri Lanka एक सौ तिरासी बनाई पाँच विकेट पे, बहुत बढ़िया खेली थी। इंडिया की टीम एक सौ छियासी बना के चेज कर गई तीन विकेट पे, सात विकेट से मैच को विन किया था, ठीक है। तो जब भी इंडिया श्रीलंका की टीम्स खेली हैं तो काफ़ी अच्छे अच्छे हमें मैचेस देखने को मिले हैं और इंडिया की कंडीशंस को श्रीलंका की टीम बहुत बढ़िया तरीके से पहचानती होगी दोस्तों, ठीक है। बाकी इंडिया के अंदर मैचेस रहेंगे, थोड़ा सा चीज़ें फेवर में इंडियन टीम के ज़रूर जाएंगी, वो भी ध्यान रखना। बैटिंग बहुत बढ़िया करनी पड़ेगी इंडिया की टीम को, ये कन्फर्म है। श्रीलंका की टीम को अगर हल्के में लेकर चलेंगे डेफिनेटली मार खाएंगे भाई इंडिया की टीम यहाँ पे। तो श्रीलंका को अगर हल्के में ना ले तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा इनके लिए। बाकी पूरे स्टैट्स वेन्यू से रिलेटेड जो भी चीज़ें थी दोस्तों, एक एक मैंने आपको यहाँ पे बता दी, ठीक है। अब बचती है सेकंड वीडियो, उसके अंदर मैं आपको क्या चीज़ें कवर करूँगा एक बार फिर से बता दूँ। हेड टू हेड स्टेट्स में आपको इस वीडियो में बताऊंगा प्लेयर्स के, और उसके बाद में आपको प्लेयर बैटल वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ज़बरदस्त वो वीडियो भी रहेगी, बहुत सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी। वेन्यू के स्टेट्स अब मैंने आपको यहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से कवर कर दिए, आप लोग अपना टीम कॉम्बिनेशन अब ईजिली बना सकते हो। क्या दोनों टीम्स के लाइनअप्स देखने को मिल सकते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पे वेन्यू के स्टेट्स बहुत बढ़िया तरीके से कवर किए तो अच्छे से देख लेना, क्योंकि यही वीडियो देखोगे काफ़ी बड़ा हो चुका है। अब सारी चीज़ें एक वीडियो में कवर करता तो दोस्तों पच्चीस तीस मिनट का वीडियो होता जो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बोरिंग हो जाता, तो इसलिए मैं इस मैच को दो वीडियोज़ में कवर करूँगा। आप लोग अच्छे से दोनों वीडियोज़ देख लेना, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आया ना तो भाई देखो वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि ये स्टैट्स निकालने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करेगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल आप लोग ज़रूर ऑन कर देना। कोई भी मैच की वीडियो आगे अपलोड होगी सबसे पहले आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा, कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। फिर से रिपीट कर दूँ एक चीज़ यार, Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर कर लेना भाई। comment बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा इसी वीडियो के, ज्वाइन कर सकते हो, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। बट टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, टॉस के बाद में कोई अपडेट्स होंगी आपको ज़रूर टेलीग्राम पर मिल जाएंगी, कोई भी प्लेयर आपकी फाइनल टीम से मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।